Hello everyone, welcome to the online session of AZAD HIGH SCHOOL. आज हम करेंगे क्लास थर्ड की रियल इंग्लिश का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है Bhim and the Buffalo, यानी कि Bhim और उसकी भैंस। आइए पढ़ते हैं स्टोरी को। Bhim was a poor farmer. He lived with his wife and two children in a village. Bhim क्या था, एक बहुत ही गरीब किसान था जो अपनी वाइफ और दो बच्चों के साथ गाँव में रहता था। He had a patch of land where he grew vegetables. उसके पास थोड़ी सी ज़मीन थी जहाँ वो सब्जियाँ उगाता था। His two buffaloes gave milk to the family. उसके पास उसकी दो भैंसें थी जो उसके परिवार को दूध देती थी। Bhim and his family were happy and they always thanked God for what they had. Bhim और उसका परिवार बहुत ही खुश था और वो इसके लिए भगवान का शुक्रिया अदा करते थे। The children grew older. Bhim needed more money to send them to school. अब बच्चे बड़े हो रहे थे और Bhim को बहुत पैसे चाहिए थे ताकि उनको स्कूल भेज सके। He and his wife decided to sell one of their buffaloes. अब Bhim और उसकी पत्नी ने क्या सोचा कि वो अपनी दो में से एक भैंस को बेच देंगे। They were sad to part with the loyal animal that served them for many years. वो बहुत ही दुख दुखी तो थे कि अब वो अपने एक वफादार जानवर से जिन्होंने इतने सालों तक उनको दूध दिया, अब वो उससे दूर हो जाएँगे। But they had no other option. But उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं था। The next morning Bhim set out for a cattle market in the town with his buffalo. अगले ही सुबह Bhim चला गया अपनी भैंस को बेचने शहर। On the way he met a man with a horse. रास्ते में उसे एक आदमी मिला जिसके पास क्या था, घोड़ा। The man said, Friend, I want to sell my horse. Would you like to exchange it with your buffalo? उस आदमी ने क्या कहा कि दोस्त, मैं अपना घोड़ा बेचना चाहता हूँ, क्या तुम अपनी इस भैंस के साथ मेरे इस घोड़े को चेंज करोगे? तो Bhim ने सोचा ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। And happily gave the man his buffalo. और खुशी खुशी उसने अपना बफेलो उस आदमी को दे दिया। But soon he discovered that the horse was lame. लेकिन उसे उसी क्षण बाद में पता चला कि वो हॉर्स क्या था, लंगड़ा था। He felt disappointed and continued walking. उसे बहुत बुरा लगा, बहुत निराश हुआ वो। अब उसे घोड़े को लेके चलता रहा।
Soon a man came with a cow. अगला उसे कौन मिला? एक आदमी जिसके पास गाय थी। Bhim told the man what happened. The man said don't worry, take my cow and give the lame horse to me. अब Bhim ने उसे अपनी कहानी सुनाई तो उस आदमी ने कहा कि चिंता मत करो, तुम ये लंगड़ा घोड़ा मुझे दे दो और मेरी गाय ले लो। अब Bhim खुश हो गया और वो उस आदमी की उदारता देखकर बहुत उसको अच्छा लगा। लेकिन जल्द ही Bhim को पता चला कि वो गाय क्या थी, एक आंख से अंधी थी। अब उसका दिल और दुख गया। वो एक पेड़ के नीचे बैठ गया और सोचने लगा, अब मैं क्या करूं। फिर उसे फिर से एक आदमी मिला जिसके पास क्या थी, एक बकरी। उसने भी उसे ऑफर किया कि अपनी गाय को मेरी बकरी के साथ बदल दो। अब Bhim मान गया, पर आगे जाके उसे पता चला कि वो बकरी भी क्या थी, बीमार थी। अब दुखी और हताश होके Bhim सोचे क्या, अब नेक्स्ट उसको एक और आदमी मिला। आगे जाके उसने वो बकरी किसके साथ एक्सचेंज की, एक मुर्गी के साथ। ठीक है, अब शाम को Bhim थक भी गया था और बहुत भूखा था, तो उसने फाइनली क्या किया, उसने उस बकरी को चंद रुपयों में बेच दिया और उससे खाना खरीदा अपने लिए।
मुर्गी।
जैसे ही वो खाना खाना स्टार्ट कर रहा था, एक बूढ़ा भिखारी उसके पास आया। भिखारी क्या बोलता है कि मैंने काफ़ी दिनों से कुछ खाया नहीं है, मुझे कुछ खाने को दे दो। अब Bhim को उस भिखारी के लिए बहुत बुरा लगा, तो उसने जितना अपना खाना लाया था वो सारा उस भिखारी को दे दिया और खुद भूखा, निराश, थका हुआ, पॉकेट में बिल्कुल भी पैसे नहीं, और वो घर आ गया। Bhim की वाइफ और बच्चे वो दुखी नहीं थे, लेकिन उन्होंने क्या सोचा, उसकी वाइफ ने क्या कहा कि आपने बिल्कुल सही काम किया है, एक भूखे आदमी को कभी भी ऐसे वापस नहीं करना चाहिए था। The family went to bed after dinner. अब खाना खाने के बाद सारी फैमिली सोने चल गई। जब वो सुबह उठे तो वो सारे ही आश्चर्यचकित हो गए जब उन्होंने क्या देखा। उन्होंने देखा Bhim के घर के बाहर एनिमल्स की लाइन लगी हुई थी। वहाँ पे एक यंग बफेलो, एक हेल्दी हॉर्स, एक गाय, एक गोट और एक हैन सब थी, और साथ ही साथ एक बैग था जिसमें गोल्ड के सिक्के भरे हुए थे। After a few moments of surprise, कुछ देर चकित होने के बाद उन्हें पता चला कि ये क्या हुआ था। तो Bhim की वाइफ ने क्या कहा, मुझे लगता है कि उस भिखारी के रूप में कौन थे, स्वयं भगवान थे, और उन्होंने आपकी इस उदारता को देखते हुए आपको ये रिवॉर्ड यानी कि पुरस्कार दिया है।
अब Bhim की फैमिली में कोई दुख, कोई चिंता नहीं थी, वो सब खुशी-खुशी रहने लगे। तो ये थी आपकी स्टोरी। I hope आपको पसंद आई होगी। अब हम करेंगे इसके comprehension. Take the correct statement and cross the false one. ये हैं आपके true false. Bhim never thought about God, तो ये है false. The buffalo was a loyal animal, ये है true. The horse was blind in one eye, ये है false. Bhim's wife did not get angry with Bhim after he lost the buffalo, true. The men who exchanged animals with Bhim brought them to Bhim's house the next morning. ये क्या है? फॉल्स। अब है आपका match the animals with what it was exchanged for, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड में जो एनिमल दिए हैं आपने उनको उससे मिलाना है जिसके लिए वो बदले गए थे। बफेलो को किसके साथ चेंज किया गया था? हॉर्स के साथ। काउ को चेंज किया गया था गोट के साथ। हैन को चेंज किया गया अ फ्यू रुपीस के साथ। हॉर्स को चेंज किया गया काउ के साथ और गोट को चेंज किया गया हैन के साथ। नेक्स्ट है answer these questions. Number 1, how many people lived in Bhim's house, who were they? तो इसमें आप लिखेंगे 4 people lived in Bhim's house. Bhim, his wife and his 2 children. Question number 2, why did Bhim need more money? तो इसमें आप लिखेंगे Bhim needed more money to send his children to school. Question number 3, what is the moral of this story? तो इसमें आप लिखेंगे the moral of the story is that we must help people who are in need, then God will help us. क्या था इसकी शिक्षा? कि हमें उनकी मदद करनी चाहिए जिनको हमारी मदद की सहायता होती है। अंत में भगवान हमारी हेल्प ज़रूर करेंगे। अब हम करते हैं इसका बी पार्ट यानी कि वोकेबलरी। अब यहाँ पे कहा गया है read these sentences. Bhim had 2 buffaloes, he decided to sell one of them. अब दोनों सेंटेंसेस में ऊपर 2 है और नीचे 2, दोनों की स्पेलिंग तो अलग है लेकिन प्रोनाउंस करने में एक जैसे हैं। जैसे कि नीचे दो वर्ड दिए हैं सी एंड सी, एक का मतलब होता है देखना और एक का मतलब होता है समुद्र। इन शब्दों को क्या कहा जाता है? होमोफोन्स, जो लिखने में अलग-अलग हो, मीनिंग भी अलग हो, लेकिन बोलने में एक जैसे हो।
Write the words in their proper places. अब आपको ब्रैकेट में दो वर्ड दिए हैं, जहाँ ये आएँगे उनको वहाँ पे आपने लिखना है। It is not dash to speak, तो यहाँ क्या लिखेंगे आप? Allowed. It is not allowed to speak, आगे अलाउड इन दी क्लास, यानी कि पहले आएगा आपका A double L O W E D और दूसरे में आएगा A L O U D. Second है some people don't dash with their dash hand, तो पहले में आएगा W R I T E और सेकंड में आएगा आर आई जी एच टी। ठीक है। थर्ड है I can't dash the teacher from dash, तो फर्स्ट में आएगा एच ई ए आर और सेकंड वाले डैश में आएगा एच ई आर ई। ठीक है। Fourth part, dash of the girls dash a prize, तो पहले आएगा one, O N E one, one of the girls W O N won a prize. Number five, the dash dash a salad, किसने बनाया सैलेड? मेड ने। तो यहाँ आएगा पहले डैश में आएगा एम ए आई डी और दूसरे डैश में आएगा एम ए डी ई। अब करेंगे हम B two, write the missing word to make a homophone pair. अब आपने पेयर बनाना है इनका कि सन के साथ कौन सा आएगा, एस यू एन। आई के साथ यहाँ आएगा सीधा कैपिटल I, डियर के साथ आएगा dear D E A R, by के साथ आप लिखेंगे बाय बी वाई ई और हेयर के साथ आप लिखेंगे हेयर एच ए आर ई। ठीक है, इनको कहते हैं हम होमोफोन्स। आगे हम करेंगे ग्रामर पार्ट। आप इन फ्रेजेस को देखिए, दो सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए हमने यहाँ क्या यूज़ किया है, एंड। ठीक है, उसी तरीके से इनको क्या कहा जाता है, जो दो सेंटेंसेस या फ्रेजेस को जोड़ता है उनको कंजक्शन कहा जाता है या तो जॉइनिंग वर्ड। ठीक है, तो यहाँ पे भी हम इसी तरीके से ये करेंगे बीच में एंड लगा के। तो फर्स्ट में क्या आएगा, टॉल एंड डार्क। सेकंड में आएगा करण एंड अर्जुन। थर्ड में आएगा इन एंड आउट। फोर में आएगा रीड एंड राइट। फिफ्थ में आएगा bright day and rainy night. Six में आएगा Rahim's crayons and Natasha's pencils. Seventh में आएगा the teacher is sitting and talking. Eighth में आएगा I opened my book and began to write.
नाइन्थ में आएगा आपका John and Asra are singing. And tenth में आएगा the hall was empty and we got seats in the front row. ठीक है, नेक्स्ट है आपका लिसनिंग एंड स्पीकिंग। जैसे हम करेंगे अपनी D two exercise. What will you say in the following situation? अगर आपके साथ ऐसी कोई चीज़ होगी तो आप क्या कहेंगे, ये आपने लिखना है। फर्स्ट में आपको दिया है your you want your father's permission to join the school picnic, यानी कि आपको अपने पिताजी से परमिशन मांगनी है ताकि आप स्कूल पिकनिक में जा सकें। तो आप क्या कहेंगे इसमें? May I join the school picnic question mark. ठीक है, नेक्स्ट सिचुएशन आपको दी है कि आपको अपने दोस्त की मैथ्स नोटबुक मांगनी है, तो आप क्या कहेंगे? तो इसमें आप लिखेंगे can I borrow your maths notebook question mark. Third में आपको दिया है कि आपको आपके, अ, जो नेबर हैं पड़ोसी, उनके गार्डन से कुछ फूल लेने हैं, तो आप कैसे मांगेंगे? इसमें आप लिखेंगे may I pick a few flowers from your garden question mark. ठीक है, फोर्थ में है कि आप खेलना चाहते हैं बच्चों के साथ अपने पड़ोसी जगह में, तो आप बच्चों से क्या बोलेंगे? Can I play with you question mark. Next है फिफ्थ वाला, आप एक रेस्टोरेंट में हैं और आपको वेटर से एक और आइसक्रीम का स्कूप मांगना है, तो आप क्या कहेंगे उनसे? Can I get another scoop of ice cream question mark. ठीक है, तो ये था आपको चैप्टर। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें नीचे कमेंट करना ना भूलें इस वीडियो के, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you very much and have a nice day.